नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ SBI CARD के बारे में, क्योंकि SBI CARD ने आज जब मार्केट ओपन हुआ तो पिछले दिनों से देखा जाए तो अच्छा खासा एक गिरावट देखने को मिला। और आप पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पे गिरावट देखने को मिलेगा। तो उसके पीछे रीज़न क्या है, कौन सा रीज़न के चलते हुए SBI CARD में इतना ज़बरदस्त गिरावट हो रहा है, उसके कारण के बारे में यहाँ पे बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और आप इस शेयर में खरीदारी करके रखे हैं तो आपके लिए क्या राय होने वाला है, और आप नहीं भी खरीदारी करके रखे हैं तो जरूर इस वीडियो को देखिए, क्योंकि कंपनी के बारे में कुछ डिटेल्स यहाँ पे मैं दिखाऊंगा जो आपको फ्यूचर में अच्छा खासा निवेशक बनाने के लिए काफ़ी है। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं SBI CARD के चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। आप देख सकते हैं SBI card services company. SBI card जो है वो एक्चुअली क्रेडिट कार्ड है। तो जितने सारे ट्रांजेक्शन होते हैं, मान के चलिए आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदारी कर रहे हैं कोई भी शॉपिंग मॉल से, कोई भी ऑनलाइन से, तो आपको देखेंगे आप SBI CARD से आप परचेज करेंगे तो आपको ten percent, eight percent, five percent इस तरीके से कुछ डिस्काउंट दिया जाता है। तो ये डिस्काउंट कंपनी किस लिए देते हैं, मतलब किस तरीके से देते थे, उसी के बारे में यहाँ पे बात करूंगा। और आज का जो गिरावट है इस कंपनी में, इस डिस्काउंट से ही कंपनी का एक पॉलिसी जो है वो गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी चेंज करने वाला है, तो इसीलिए इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला। तो सबसे पहले एक चीज़ आपको बता दूं, ये जो गिरावट हो रहा है, आप पाँच दिन के चार्ट पैटर्न देखेंगे तो करीबन करीबन यहाँ पे साढ़े नौ परसेंट का गिरावट देखने को मिलेगा। और एक माह के चार्ट पैटर्न ओपन कर, कर देंगे तो करीबन सत्रह परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिलेगा। इतना ज़बरदस्त गिरावट, तो सत्रह परसेंट गिरावट एक बढ़िया कंपनी में भी एक अच्छा खासा गिरावट माना जाता है, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन 84,000 करोड़ है। बहुत बढ़िया कंपनी है। और कंपनी जितने सारे कार्ड्स कंपनी है, मतलब जितने सारे क्रेडिट कार्ड्स, डेबिट कार्ड से बिजनेस करते हैं, तो उस कार्ड कंपनी से देखा जाए HDFCBANK भी है, ICICIBANK भी है, कोटक बैंक भी है, तो दिग्गज बैंक का कार्ड भी है, मगर वो कंपनी अभी भी स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग नहीं है। सिर्फ सिर्फ एक ही कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग है, वो वो है SBI CARD. तो इस कंपनी के क्या इम्पैक्ट पड़ा जो गिरावट देखने को मिला है, क्योंकि देखिए आपको तो दूसरा कोई कंपनी नहीं देखने को मिलेगा, तो इसलिए आप सिर्फ एक ही कंपनी के ऊपर फोकस रखे हैं, तो आपको लग रहा है कि इस कंपनी के ऊपर इंटरनल प्रॉब्लम है। इस कंपनी के ऊपर कोई भी इंटरनली प्रॉब्लम नहीं है। ये जो प्रॉब्लम है वो टोटली एक्सटर्नली प्रॉब्लम है, मतलब हर बैंक के लिए बहुत बढ़िया प्रॉब्लम इशू आ रहा है। तो अभी तक फिलहाल इशू का एक माहौल खड़ा हुआ, मतलब एक रिपोर्ट के माध्यम से, एक न्यूज़ के माध्यम से इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है। तो अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ, अगर फाइनलाइज हो जाते हैं तो और भी ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिलेगा। तो वो कारण क्या है जिस कारण से इस कंपनी को गिरावट देखने को मिला है, तो कारण अभी मैं आपको समझा देता हूँ। तो कारण समझाने से पहले मैं सबसे जो बात आपको बोलना चाहता हूँ वो है RBI, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India ने एक नया फैसला यहाँ पे आ, रिपोर्ट के माध्यम से बताया है। अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ है, मैं बार-बार आपको बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे वेबसाइट में आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। आ, सिर्फ मोतीलाल ओसवाल जो दिग्गज स्टॉक ब्रोकिंग कंपनी है, तो उन्होंने यहाँ पे खुद बताया है इस डेटा को। तो अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ। अगर इस डेटा हो सकते हैं, इसी का कुछ न्यूज इंटरनली आ रहा है, तो अगर ये न्यूज हो जाए तो कंपनी के लिए, सारे कंपनी के लिए, एच डी एफ सी मान के चलिए, कोटक मान के चलिए, आई सी आई सी आई मान के चलिए और साथ ही साथ SBI को, सबको ज़बरदस्त एक गिरावट देखने को मिलेगा। तो देखिए अभी फिलहाल मार्केट में सिर्फ SBI लिस्टिंग है, तो इसलिए SBI में आपको गिरावट देखने को मिला है। तो आरबीआई ने कौन सा पॉलिसी लॉन्च किया और कौन सा पॉलिसी लॉन्च करने वाला है जिसके लिए इस कंपनी के ऊपर इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है, तो चलो फटाफट देख लेते हैं वो कारण क्या है। तो सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए M D R, M D R क्या है आप देख सकते हैं, merchant discount rate. Merchant discount rate क्या होता है आपको पहले ये चीज़ समझना पड़ेगा, क्योंकि मर्चेंट डिस्काउंट रेट एक्चुअली देखा जाए, आप, आप देखेंगे कि कोई भी प्रोडक्ट खरीदारी करने से, मान के चलिए आप एक, एक लैपटॉप फोन खरीदारी कर रहे हैं, एक फ़ोन खरीदारी कर रहे हैं ऑनलाइन से, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट दे रहा है। तो डिस्काउंट कहाँ से दे रहा है? इस डिस्काउंट कंपनी को फ़ायदा हो रहा है तो इसीलिए ना डिस्काउंट दे रहा है, क्योंकि कंपनी में ज़्यादातर उस कंपनी के कार्ड से ही आप प्रोडक्ट खरीदे तो कंपनी का फ़ायदा मिलेगा। तो गवर्नमेंट का जो एम डी आर है वो एक्चुअली एक परसेंटेज है, जो परसेंटेज जितने सारे ट्रांजैक्शन इस टाइप बैंक ने करेंगे उसका एक परसेंटेज बैंक के पास जाएंगे। तो एक मैं ब्लैंक पेज में आपको डिटेल्स में समझा देता हूँ, तभी आपको क्लैरिटी मिल जाएगा। चलो यहाँ पे मैं एक ब्लैंक पेज के ऊपर आ चुका हूँ, मैं सारे चीज़ आपको बता देता हूँ। देखिए मान के चलिए अभी मतलब मैं यहाँ पे SBI CARD के ऊपर ही आपको बता रहा हूँ। मान के चलिए यहाँ पे SBI CARD है और आप ऑनलाइन से आ, कोई भी प्रोडक्ट खरीदारी कर रहे हैं। मान के चलिए एक मोबाइल आप खरीदारी कर रहे हैं, वो भी कहाँ से, मान के चलिए अमेजन से। तो अमेजन से आप कोई मोबाइल खरीदारी कर रहे हैं तो मोबाइल का प्राइस मान के चलिए ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। तो एक मोटा मोटी एक अपन अंदाजा आपको दे देता हूँ। तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आप, आप आ, मतलब यहाँ पे आ, मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ, ये आप है मतलब खुद मैं हूँ। तो यहाँ पे मैं कोई फ़ोन खरीदारी किए हूँ और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से, और वो भी कहाँ पे, SBI CARD से। और SBI CARD से जब खरीदारी करेंगे तो पैसा कहाँ पे जाएगा, इसके पास जाएगा, मतलब अमेजन के पास जाएगा। और अमेजन के पास कितना जाएगा, जो टेन टेन परसेंट डिस्काउंट दिया था उस डिस्काउंट को काट कर जाएगा। तो कंपनी को क्या फ़ायदा मिलेगा, मान के चलिए जितना प्राइस रेंज आप खरीदारी करेंगे उतना प्राइस रेंज के हिसाब से यहाँ पे जो आपको मैं अभी एम डी आर दिखाया है वो ही चीज़ यहाँ पे मैं अभी दिखा रहा था, जो एम डी आर है उस एम डी आर के परसेंटेज के हिसाब से गवर्नमेंट ने मान के चलिए दो परसेंट यहाँ पे बैंक को देने वाला था। तो दो परसेंट मतलब मान के चलिए टोटल देखा जाए एक लाख रुपया प्रोडक्ट आपने खरीदारी किए हैं तो दो लाख मतलब टू परसेंट के हिसाब से आपको दो हज़ार रुपया यहाँ पे कंपनी को प्रॉफिट मिला। तो इस प्रॉफिट किसके पास जाएगा? SBI CARD को, मतलब SBI कंपनी को, SBI BANK के पास जाएगा। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, ये जो टू परसेंट का जो एमडीआर था वो चेंज करने वाले हैं। मतलब टू परसेंट का जो एवरेज है वो देखा जाए कंपनी अभी तक डिसाइड नहीं हुआ, मान के चलिए गवर्नमेंट ने अगर डिसाइड कर लिया कि वन परसेंट प्रॉफिट कंपनी बैंक के पास जाएगा, तो एक बार सोच लीजिए वन थाउजेंड रुपीज़ के टू परसेंट से कितना प्रॉफिट हुआ था, टू थाउजेंड, और वन थाउजेंड सॉरी एक लाख रुपीज़ से आपको वन परसेंट से प्रॉफिट मिला, आपको नहीं बैंक को वन परसेंट प्रॉफिट मिलेगा तो कितना होगा, वन थाउजेंड रुपीज़, मतलब कितना वन थाउजेंड रुपीज़ का घाटा हो गया। तो मान के चलिए कितना शॉपिंग किया जाता है, कितना ऑनलाइन प्रोडक्ट खरीदारी किया जाता है बैंकिंग कार्ड से, मतलब क्रेडिट कार्ड से, तो इसका फ़ायदा किसको मिलता था, हर बैंक को मिलता था। सिर्फ SBI को मैं एक एग्जांपल के हिसाब से ले रहा हूँ, HDFCBANK, Kotak bank, ICICIBANK, हर बैंक के लिए ये ऑब्वियसली नेगेटिव न्यूज़ है, क्योंकि देखिए अगर परसेंटेज कम उसको मिलेगा तो उसका प्रॉफिट कम हो जाएगा, उसका मार्जिन कम हो जाएगा। तो इसीलिए इस बात को अभी भी चर्चे में है, अभी तक गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने अभी तक पॉलिसी बताए है, फाइनलाइज नहीं किया है। अगर ये पॉलिसी चेंज हो जाता है तो हर कोई बैंक में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिलेगा। देखिए अभी फ़िलहाल मार्केट में तो सिर्फ एक ही बैंक लिस्टिंग है, SBI CARD, मैं पहले ही बता चुका हूँ, तो इसीलिए आपको SBI CARD में गिरावट देखने को मिल रहा है। अगर H D F C, I C I C I bank का कार्ड भी लिस्टिंग होते तो आपको वहाँ पे भी गिरावट देखने को मिल सकता था। तो आप कहेंगे सर SBI CARD में तो गिरावट हो रहा है, तो HDFCBANK में क्यों नहीं गिरावट हो रहा है? देखिए HDFCBANK है, बैंक का अलग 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 सेक्टर होते हैं, तो SBI का बैंक से SBI CARD का कोई ऑब्वियसली टाई अप है, मगर बिजनेस अलग अलग है। डी मर्जर करके अलग अलग बिजनेस कर दिया कि आप, आप खुद आप प्रॉफिट कमाए अलग से, मैं अलग से प्रॉफिट कमाता हूँ, टोटल फंड किसके पास जाएगा, टोटल फंड SBI के पास जाएगा। तो इसीलिए ये जो न्यूज़ है मुझे लगता है ऑब्वियसली नेगेटिव न्यूज़ है। अगर ये चीज़ हो जाता है तो बहुत प्रॉब्लम इशू आ सकते हैं इस टाइप बैंक में। तो देखिए अभी ये चीज़ फाइनलाइज नहीं हुआ, आपको घबराने की कोई बात नहीं, फाइनलाइज हो जा, जाते हैं तो भी देखिए बैंक के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम इशू जरूर होगा, मगर बैंक फिर भी डिस्काउंट जो है वो कम कर देगा, कस्टमर का जो डिस्काउंट देता है वो कम कर देगा और वहाँ से फ़ायदा ले लेगा। क्योंकि देखिए कंपनी बैंक टेन परसेंट आपको डिस्काउंट देता है, कहाँ से देता है? ये जो प्रॉफिट आते थे एम डी आर से, एम डी आर के माध्यम से वहाँ से ही डिस्काउंट देते थे। इसीलिए मुझे लगता है इस तरीके से डिस्काउंट थोड़ा सा कम हो सकता है अगर ये परसेंटेज कम हो जाता है तो।
तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी के ज़बरदस्त कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा खासा कंपनी है, क्योंकि 84,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कंपनी के बहुत सारे बार इसका पैरामीटर मैं आपको दिखा चुका हूँ, सिर्फ एक पैरामीटर आपको जरूर दिखाऊंगा, कंपनी किस तरीके से प्रॉफिट कर रहा है वो भी आपको देखना चाहिए। सिर्फ एक ही पैरामीटर आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे देख सकते हो 2014 में 293 करोड़ का प्रॉफिट किया, उसके बाद 267, 284, 300, 600, 800, 1200, उसके बाद मतलब 2020 का मार्च के एंडिंग में 985 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, उसके बाद 1000 करोड़ का अभी भी प्रॉफिट चल रहा है रनिंग में। तो देखिए हर डेटा मुझे पॉजिटिविटी है इस कंपनी के ऊपर। कंपनी मोनोपोली बिजनेस कर रहा है क्योंकि इसका कोई कॉम्पिटिटर अभी तक नहीं है। जब HDFCBANK का, का क्रेडिट कार्ड मार्केट में लिस्टिंग हो जाएगा, ICICIBANK का मार्केट में लिस्टिंग हो जाएगा, मतलब क्रेडिट कार्ड लिस्टिंग हो जाएगा, तब इस कंपनी के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर आ सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर जो प्रेशर है वो एक्सटर्नली है, इंटरनली कोई प्रेशर नहीं है। तो इस कंपनी के ऊपर आप निवेश करके रखें तो लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए, शॉर्ट टर्म के लिए मत सोचिए, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है अभी देखा जाए कंपनी ने आपको जब से लिस्टिंग हुआ है करीबन मार्च 2020 से लिस्टिंग हुआ था, उसके बाद कोरोना के सिचुएशन आया तो ज़बरदस्त गिरावट हुआ, उसके बाद धीरे धीरे अपट्रेंड में गया। तो देखा जाए कंपनी फर्स्ट दिन से आप लिस्ट मतलब इस कंपनी को खरीदारी करके रखे थे तो 12% आपको लॉस चल रहा है। तो इस लॉस में आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। आप 30% गिरावट हो जाते हैं तो आप फिर से आ, फिर से एवरेज कर लेना, फिर से इसके लिए लॉन्ग टर्म के लिए सोचना। तो कंपनी ख़राब नहीं है, मैं बार बार आपको एक बात कर रहा हूँ और सारे इन्फॉर्मेशन आशा करता हूँ आपको जानकारी मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे और इन्फॉर्मेटिव लगे तो इस वीडियो को शेयर करना दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।